सुंदरवन jungle में मीनू चिड़िया अपनी बेटी लाडो चिड़िया और अपने पति सोनू चिड़ा के साथ रहती थी। सोनू चिड़ा एक लकड़हारा था। लाडो चिड़िया अपने कॉलेज की पूरी पढ़ाई कर चुकी थी और घर में रहकर अपनी माँ के कामकाजों में हाथ बटाती थी। एक दिन सोनू की छुट्टी थी, वो घर पर आराम कर रहा था। लाडो अपनी माँ से कहती है,
मम्मी, बहुत दिन हो गए आपके हाथ के बने हुए छोले भटूरे खाएं। आज तो पापा की भी छुट्टी है, आप आज छोले भटूरे बनाओ ना, हम सब मिलकर खाएंगे। अरे बेटा, तुझे छोले भटूरे खाने थे तो कल बताती, मैंने छोले तो भिगोए नहीं, मैं कैसे छोले भटूरे बना दूं? चल मैं तुझे कुछ और बनाकर खिलाती हूँ। नहीं मम्मी, मुझे तो छोले भटूरे ही खाने हैं। तब तक आप हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तू इतनी बड़ी हो गई है, लेकिन अकल तुझे अब तक भी नहीं है। छोले भटूरे खाने की जिद लगाकर बैठी है। कैसे बना दूं? बिना भिगोए छोले नहीं बनते बेटा, मैं तुम्हें किसी और दिन बनाकर खिला दूंगी।
तुम्हारी मम्मी एकदम ठीक कह रही हैं बेटा, जाओ जाकर कुछ और बना लो। मीनू, तुम ऐसा करो, कल ही छोले भटूरे बना लो। मेरा भी मन तुम्हारे हाथों के बने हुए स्वादिष्ट छोले भटूरे खाने का कर रहा है।
ठीक है जी, जब आप दोनों का इतना ही छोले भटूरे खाने का मन हो रहा है तो मैं कल ही आप दोनों के लिए छोले भटूरे बना दूंगी।
अगले दिन मीनू चिड़िया छोले भटूरे बनाती है और सबसे पहले लाडो को खाने को देती है।
अरे बस भी कर लाडो, अगर सारा तू ही खा जाएगी तो हम क्या खाएंगे?
पापा, मम्मी ने इतने स्वादिष्ट छोले भटूरे बनाए हैं कि जितना भी खाते जाओ मन ही नहीं भरता।
अच्छा तो ठीक है लाडो बेटा, तुम कल फिर से अपनी मम्मी पर छोले भटूरे बनवा लेना।
समय बीतने लगता है और एक दिन सोनू का सेठ उसे नौकरी से निकाल देता है। वो घर आकर मीनू को ये बात बताता है।
ये आप क्या कह रहे हैं जी, आपको नौकरी से निकाल दिया?
हाँ मीनू, सेठ को काम में कम मुनाफा हो रहा था, इसलिए सारे कर्मचारी बेरोजगार हो गए। पता नहीं अब हमारा घर खर्च कैसे चलेगा। यही सोच सोचकर मेरा दिमाग खराब हो रहा है।
आप चिंता मत करिए, कुछ ही दिनों में सब ठीक हो जाएगा।
ऐसा करता हूँ मैं मीनू, कल से ही दूसरे काम की तलाश करता हूँ।
अगले दिन सोनू चिड़ा अपने दोस्त के पास काम मांगने जाता है।
आओ आओ सोनू भाई, बहुत दिनों बाद दर्शन दिए हैं। सुना है तुम्हें नौकरी से निकाल दिया है, जरा विस्तार से बताओ।
इस मामले में मैं तुम्हें ज़्यादा कुछ नहीं बता सकता दोस्त, मुझे भी कुछ ज़्यादा खास पता नहीं है। मेरे लायक कोई काम होगा तो मुझे बताओ, मुझे काम की सख्त ज़रूरत है।
ठीक है, तुम अभी घर जाओ, एक दो दिन में मैं सोचकर बताता हूँ।
वो वापस घर लौट आता है।
पापा, आप बेकार में परेशान हो रहे हैं, मम्मी के हाथ में तो जादू है, इनके जैसा कोई भी छोले भटूरे नहीं बना सकता। आप ऐसा करिए, छोले भटूरे की दुकान खोल लीजिए।
ये तो तूने बहुत अच्छा रास्ता बताया है लाडो बेटी। मैं और तेरे पिताजी कल से ही छोले भटूरे बेचना शुरू कर देते हैं। अगले दिन से सोनू चिड़ा और मीनू चिड़िया छोले भटूरे बेचना शुरू कर देते हैं।
भाई जी, ये छोले भटूरे की एक प्लेट कितने की है?
बस 20 रुपए प्लेट है बहन।
20 रुपए प्लेट? ये तो बहुत सस्ती है। लाओ एक प्लेट छोले भटूरे मुझे दो।
इस तरह कई ग्राहक उसकी दुकान पर उसके बनाए हुए छोले भटूरे खाने के लिए आते हैं। जल्दी ही सब कुछ ठीक हो जाता है। मीनू चिड़िया अपने पति और अपनी बेटी के साथ खुशी खुशी अपनी जिंदगी बिताने लगती है।
बहुत समय पहले चंपकवन jungle में लाडो चिड़िया अपनी माँ मीनू चिड़िया और अपने पिता सोनू चिड़ा के साथ रहती थी। लाडो चिड़िया के माता पिता लाडो चिड़िया से बहुत प्यार करते थे। एक दिन मीनू चिड़िया की तबीयत खराब हो जाती है और उसे
अपनी बेटी की चिंता सताने लगती है। ऐसे में एक दिन मीनू चिड़िया बाहर बैठकर धूप ले रही थी। तभी वो देखती है कि पड़ोस में रहने वाली मानू चिड़ा की सौतेली माँ उसकी खूब पिटाई करती है। ये सब देखकर मीनू चिड़िया बहुत डर जाती है और वो कहती है,
अगर मैं मर गई तो मेरी बेटी का क्या होगा? अगर सोनू चिड़ा ने अपनी दूसरी शादी कर ली तो सौतेली माँ इसी तरह मेरी बेटी की डंडे से खूब पिटाई करेगी।
जब शाम को सोनू चिड़ा घर लौटता है तो मीनू चिड़िया उससे कहती है,
सुनो जी, अगर मैं मर गई तो आप अपनी दूसरी शादी मत करना, वरना सौतेली माँ मेरी बेटी पर बहुत अत्याचार करेगी।
ये बात सुनकर सोनू चिड़ा मीनू चिड़िया को समझाते हुए कहता है,
मीनू चिड़िया, मरे तुम्हारे दुश्मन, ये तुम कैसी बातें कर रही हो? तुम्हें कुछ नहीं होगा, तुम जल्दी ही ठीक हो जाओगी।
नहीं सोनू जी, तुम्हें आज मुझसे ये वादा करना ही पड़ेगा कि तुम मेरे मरने के बाद अपनी दूसरी शादी नहीं करोगे।
मीनू चिड़िया, मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं अपनी कभी भी दूसरी शादी नहीं करूँगा।
इसी तरह कुछ दिन बीत जाते हैं और मीनू चिड़िया की हालत दिन पर दिन बिगड़ती जा रही थी और एक दिन वो मर जाती है। लाडू चिड़िया अपनी माँ से लिपटकर रोने लगती है।
उठो ना माँ, आप उठ क्यों नहीं रही हो? आप अपनी बेटी को इस तरह छोड़कर कहाँ चली गई हो माँ? आंखें खोलो।
अपनी बेटी को रोता देखकर सोनू चिड़ा उसे चुप कराता है।
तेरी माँ बहुत अच्छी थी, इसीलिए भगवान ने उसे अपने पास बुला लिया।
अब सोनू चिड़ा अपनी बेटी का अच्छे से ध्यान रखता था और फिर काम पर चला जाता था।
एक दिन उसके घर कालू कौवा आता है और वो उससे कहता है,
सोनू, तुम ऐसे कब तक भाभी के गम में बैठे रहोगे? मेरी मानो तो तुम अपनी दूसरी शादी कर लो। लाडो चिड़िया अभी बहुत छोटी है, उसे माँ की जरूरत है।
कालू कौवा सोनू चिड़ा को बहुत समझाता है। सोनू चिड़ा ना चाहते हुए भी कालू कौवा के साथ चला जाता है और पिंकी चिड़िया से अपनी दूसरी शादी कर लेता है। पिंकी चिड़िया शकल से बहुत ही भोली थी, वास्तव में वो बहुत ही ज़्यादा निर्दयी थी। पिंकी चिड़िया सोनू चिड़ा के सामने लाडो चिड़िया से बहुत ही ज़्यादा प्यार करती थी, लेकिन उसके काम पर जाते ही वो लाडो चिड़िया पर बहुत ही ज़्यादा अत्याचार करना शुरू कर देती थी। एक दिन वो लाडो चिड़िया से कहती है,
अरे ओ महारानी, चल जे वाइपर उठा और पूरे घर में वाइपर लगा, फिर आकर मेरे पैर दबा। और खबरदार, अगर तूने ये बात अपने बाप को बताई ना तो तेरी बूटी बूटी काटकर चील को खिला दूंगी और तेरे बाप को पता भी नहीं चलेगा।
अपनी सौतेली माँ की इस बात को सुनकर लाडो चिड़िया काफ़ी ज़्यादा डर जाती है और वो अपने पिता से कुछ भी नहीं कहती है। एक दिन लाडो चिड़िया की तबीयत खराब हो जाती है। जब पिंकी चिड़िया उससे काम की कहती है तो लाडो चिड़िया मना कर देती है।
माँ, आज मैं घर का काम नहीं कर पाऊंगी, आज मेरी तबीयत कुछ खराब है और मुझे कमजोरी महसूस हो रही है। आज आप घर का काम कर लीजिए, कल से मैं घर का काम कर लूँगी।
लाडो चिड़िया की इस बात को सुनकर पिंकी चिड़िया को गुस्सा आ जाता है और वो उसे डंडे से पीटने लगती है और उसे घोंसले से बाहर फेंक देती है।
तभी वहां पर किसी काम से सोनू चिड़ा घर वापस आ रहा था। जब वो पिंकी चिड़िया की ये हरकत देखता है तो गुस्से से आग बबूला हो जाता है और वो पिंकी चिड़िया से कहता है,
पिंकी चिड़िया, मैंने तुमसे अपनी बेटी के लिए ही शादी की थी और तुम मेरी बेटी के साथ बहुत बुरा बर्ताव करती हो। तुम अभी और इसी वक्त मेरे घोंसले से बाहर निकल जाओ।
ये सुनकर पिंकी चिड़िया सोनू चिड़ा से माफी मांगने लगती है।
सोनू जी, तुम मुझे माफ कर दो, ये लाडो चिड़िया बहुत ही ज्यादा बदतमीज है। तुम्हें तो पता है ना मैं तुमसे और लाडो चिड़िया से कितना प्यार करती हूँ। तुम ही मुझे बताओ, मैं अपनी बेटी को नुकसान पहुँचा सकती हूँ क्या?
वो पिंकी चिड़िया को माफ नहीं करता और उसे धक्के मारकर अपने घोंसले से बाहर निकाल देता है। फिर सोनू चिड़ा अपनी बेटी लाडो चिड़िया के साथ खुशी खुशी रहने लगता है।
अरे चिड़िया बहन, क्या हुआ? आप बड़ी दुखी लग रही हो।
मीनू चिड़िया बंटी कबूतर को सारी बात विस्तार से बताती है।
चिड़िया बहन, जब आपके बच्चे पढ़ना चाहते हैं तो आप उन्हें पढ़ने दीजिए। अगर आपके पास पैसे नहीं हैं तो आप मुझसे कुछ पैसे उधार ले लीजिए और फिर उसके बाद एक साल के अंदर आप मेरे पैसे लौटा देना।
बंटी कबूतर की ये बात सुनकर मीनू चिड़िया उससे 20,000 रुपये उधार ले लेती है और अपने दोनों बच्चों का दाखिला उस स्कूल में करा देती है। उसके बाद दोनों बच्चे खुशी खुशी स्कूल जाने लगते हैं और दोनों बच्चे वहीं पास के हॉस्टल में रहने लगते हैं। कई साल यूं ही बीत जाते हैं। मीनू चिड़िया के दोनों बच्चे पढ़ लिख कर एक धनी पक्षी बन जाते हैं। इधर मीनू चिड़िया बूढ़ी पड़ जाती है। अब मीनू चिड़िया से कोई भी काम नहीं हो पाता था। एक दिन मीनू चिड़िया अपने घोंसले में बैठी हुई थी, तभी वहां पर चाचा तोता आता है।
चिड़िया बहन, आपके दोनों बच्चे बड़े हो गए हैं, अब तो वो पढ़ लिख कर एक धनी पक्षी बन गए होंगे, लेकिन अभी भी तुम इतनी गरीब अवस्था में क्यों रहती हो? तुम अपने बच्चों को अपने पास बुला लो ना।
तोता भाई, 20 साल से मैं अपने बच्चों की आने की राह देख रही हूँ। मैंने बंटी भाई से भी पता किया था, उन्हें भी कुछ पता नहीं है कि अब मेरे बच्चे कहाँ हैं। मैंने 20 साल तक मेहनत करके बंटी भाई का कर्ज चुकाया है और तब से बच्चों के आने की राह देख रही हूँ कि वो मेरे पास आ जाएं और मुझ बूढ़ी चिड़िया की देखभाल करें।
चिड़िया बहन, आपने अपने बच्चों के लिए कितना संघर्ष किया है और आपके बच्चे इस बुढ़ापे में भी आपके पास नहीं हैं।
अरे ये तो मिट्टू है ना? पुत्र, तुम मेरे बच्चों के साथ पढ़ने गए थे ना?
हम तो अब नौकरी भी करने लगे हैं। हमने शहर वाली फैक्ट्री में काफी सारा पैसा कमाया है। मैं अपनी मेहनत की कमाई अपने पिता को देने के लिए आया हूँ। ये तो बहुत अच्छी बात है पुत्र, तुम अकेले आए हो, वो दोनों कहाँ हैं? वो नहीं आए? क्या कबूतर काका, उन दोनों ने तो अपना विवाह कर लिया है और वो दोनों तो अपनी अपनी पत्नियों के साथ कहीं दूर चले गए हैं। मैंने उन दोनों से कहा कि तुम्हारी माँ घर पर तुम्हारी राह देख रही होगी, तुम दोनों चलो मेरे साथ। पर उन दोनों ने कहा कि हमारी माँ तो अब बहुत बूढ़ी हो गई है, अब और कितना जिएगी। अब हमें अपनी माँ की नहीं, जीवन साथी की जरूरत है। अब हम अपना जीवन खुशी खुशी जिएंगे। अब हम अपनी माँ की वजह से अपना जीवन कुर्बान नहीं करना चाहते।
ये बात सुनकर मीनू चिड़िया रोने लग जाती है।
मैंने अपने बच्चों की खुशियों के लिए जीवन भर अपनी खुशियों के सुकून को कुर्बान कर दिया ताकि मेरे बच्चे पढ़ लिख कर एक बड़े पक्षी बने, पर आज मेरे बच्चे मुझे ही भूल गए। अपनी माँ के पास रहने से उनकी खुशियाँ कम हो जाएंगी। ये कैसा मोड़ है जीवन का, मेरी संतान मुझे ही भूल गई। ये सब देखकर मीनू चिड़िया काफी ज्यादा दुखी हो जाती है और रो रो कर उसकी वहीं मृत्यु हो जाती है। ये देखकर jungle के सभी पक्षी बहुत रोते हैं।
अपनी खुशियों को मारकर अपने बच्चों का जीवन बनाने में बिता दिया और आज उन बच्चों ने अपनी माँ का अंतिम संस्कार भी नहीं किया, ना अपनी माँ की आखिरी सूरत देखी। माता पिता हमेशा हमारे जीवन में अहमियत रखते हैं, इसीलिए हमें हमेशा उनका ध्यान रखना चाहिए, उनकी सेवा करनी चाहिए और बुढ़ापे में उनका सहारा बनना चाहिए।
इस तरह मीनू चिड़िया अपने बच्चों की खुशियों को पूरा करते करते मीनू चिड़िया हमेशा के लिए इस संसार से चली गई। तो दोस्तों, ये थी आज की कहानी। और हाँ दोस्तों, इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें किसी के ऊपर अत्याचार नहीं करने चाहिए। और हाँ दोस्तों, आज का सवाल जो है कि मीनू चिड़िया की मौत कैसे हुई थी, अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को कर दो लाइक। और हाँ दोस्तों, घंटी बजाना ना भूलना ताकि नई वीडियो आपके फ़ोन की स्क्रीन पर हो। मिलती हूँ मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।